उत्तराखंड में पुलिस कांस्टेबल हर कोई बनना चाहते हैं और ऐसे में जब न्यूज़पेपर में police bharti को लेकर अपडेट आती रहती है तो हर किसी अभ्यर्थी के मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न हो जाती है कि भर्ती कब तक आ सकती है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि भर्ती कब तक आएगी और साथ ही अभी आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट बना लेने होंगे जिससे कि आपको आवेदन करने में किसी भी प्रकार की समस्याएँ का सामना ना करना पड़े। साथ ही हम जानेंगे कि अभी आप फ्री होंगे तो ऐसे में आपको शारीरिक दक्षता परीक्षा पर भी पूर्ण फोकस कर लेना होगा और उसकी तैयारी कर लेनी होगी। तो शारीरिक दक्षता परीक्षा पर हम पूर्ण एनालिसिस करेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। मेल और फीमेल के लिए जो शारीरिक दक्षता परीक्षा होती है वो क्या-क्या होती है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बा, बात करेंगे कि जो भर्ती है ना ये कब तक आएगी। तो भर्ती देखिए आचार संहिता आपकी मार्च माह में लगने वाली है। मार्च माह से पहले आपको ये भर्ती देखने को मिल सकती है। तो जैसे ही अपडेट आता है आपको जानकारी तो मिल जाएगी, उससे पहले आपको पहले से ही अवेयर रहना होगा कि आपके यहाँ पे क्या-क्या फिटनेस एक्टिविटीज़ होनी है, ठीक है। आ, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको यहाँ पे थ्री प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले आपके पास डॉक्यूमेंट पूर्ण रूप से कंप्लीट होनी चाहिए, साथ ही उसके बाद डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाएंगे तो आप ऑनलाइन अप्लाई ईजिली कर पाओगे। साथ ही उसके बाद यदि आप डॉक्यूमेंट रूप से पूर्ण रूप से फिट हैं तो उसके बाद आपका फिजिकल जो है काफ़ी अच्छा होना चाहिए। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका अपर होना चाहिए, प्लस में उसके बाद आपका रिटन एग्जाम। तो फिजिकल पहले होगा फिर रिटर्न होगा, उसके बाद एक एनी प्रोसेस से हो गुजरना पड़ेगा। मेडिकल, यदि आप रिटन एग्जाम को भी क्वालिफाई कर देते हैं तो आपका क्या होता है, मेडिकल होता है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट की बात करो दोस्तों, डॉक्यूमेंट में आपको सबसे पहले आपको पता है कि आईडी प्रूफ के तौर पर आप आधार कार्ड तो लगाते ही लगाते हैं, ये तो सभी के पास होता है, अब बनाने की ज़रूरत है नहीं। उसके बाद आपको देखिए स्थायी निवास प्रमाण पत्र आपको बनाना है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको बना लेना है। साथ ही आपको क्या बनाना है, हिल सर्टिफिकेट बना लेना है यदि आपको हाइट में चेस्ट में छूट चाहिए तो, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, हिल सर्टिफिकेट और आपका रोजगार पंजीयन में क्या होना चाहिए, अपना नाम दर्ज होना चाहिए, रोजगार पंजीयन आपका होना चाहिए, उसका सर्टिफिकेट मिलता है, वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो ये तीन डॉक्यूमेंट के थ्रू आप आवेदन कर सकते हैं। यदि आप ई डब्ल्यू एस के हैं तो ई डब्ल्यू एस बना लीजिएगा। उसके बाद यदि आप S C, S T, O B C category से बिलोंग करते हैं, आरक्षण पाना चाहते हैं तो आपको एस सी जो है जाति प्रमाण पत्र जरूर बनाना चाहिए, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट रिगार्डिंग हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर शारीरिक अर्हताओं की एक बार हम यहाँ पर देख लेंगे। तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर जो है ना, ये आपका किस, किसके लिए है, जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए है एक सौ पैंसठ, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्र के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए जो न्यूनतम होगा वो होगा 160। यदि आपके पास हिल सर्टिफिकेट होता है तभी आपको ये फ़ायदा मिलता है, ठीक है। उसके बाद अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर रखा गया है, ये हो गई आपकी हाइट, ठीक है। उसके बाद देखिए सीने की माप की बात करें, केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए बिना फुलाने पर अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर, फुलाने पर तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर, और जिनकी चेस्ट अभी कम है तो वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, चेस्ट की वर्कआउट पुशअप कर सकते हैं, डायमंड पुशअप वगैरह कर सकते हैं, नॉर्मल पुशअप कर सकते हैं। उसके बाद यदि पर्वतीय क्षेत्र के निवासी हैं और अनुसूचित जनजाति से संबंध रखते हैं तो छिहत्तर दशमलव तीन सेंटीमीटर उनकी बिना फुलाई होनी चाहिए और तिरासी दशमलव थ्री सेंटीमीटर आपकी क्या होनी चाहिए, फुलाने पर होनी चाहिए, ठीक है। सीने का जो एक्सपेंशन होना चाहिए, फैलाव होना चाहिए, वो पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। तो नए अभ्यर्थी जो हैं वो इस तरह से यहाँ पे अपनी तैयारी कर सकते हैं। यदि हाइट कम है तो आप हिल सर्टिफिकेट बना सकते हैं, साथ ही चेस्ट की वर्कआउट आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं शारीरिक दक्षता परीक्षण, ठीक है। ये आपकी इसमें एक्टिविटी जो होंगी, क्रिकेट बॉल थ्रो, लंबी कूद और चिनिंग अप और बैठक और दंड, और उसके बाद होता है दौड़ और चाल, ठीक है। पांच एक्टिविटी आपके होने हुए हैं, पांच एक्टिविटी से होकर आपको गुजरना होता है। और शारीरिक दक्षता परीक्षा जो होती है आपकी, ये आपके सौ अंकों की होती है। किसी भी अभ्यर्थी में पचास परसेंट अंक से कम प्राप्त होने की दशा में उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। तो पचास परसेंट आपको यहाँ पे मिनिमम क्राइटेरिया दिया गया है इस इवेंट्स में पास होने के लिए। तो सबसे पहले इवेंट्स का नाम है क्रिकेट बॉल थ्रो, जिसका पूर्णांक है बीस अंक का, यानी ईच जो इवेंट्स है वो ट्वेंटी मार्क्स का है। यदि बात करें पचास मीटर यदि आप फेंक देते हैं तो आपको यहाँ पे दस अंक मिलते हैं मिनिमम, और यदि आप सत्तर फेंक देते हैं तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं, ठीक है। तो सत्तर मीटर फेंकते हैं तो आप ट्वेंटी से ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं। लंबी कूद की बात करूँ तो लंबी कूद जो है आपका पूर्णांक है बीस का, और इसमें आप तेरह फीट कूदते हैं तो आपको मिनिमम दिया जाता है, और उस दस अंक उसका अट्ठारह देते हैं, अट्ठारह फेंक देते हैं तो आपको ट्वेंटी में से ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं। चिनिंग अप जिसे हम बीम भी कहते हैं, जिसकी पूर्णांक जो है वो ट्वेंटी का है। यदि आप पाँच बार छूते हैं तो दस और दस बार छूना तो बीस अंक आपको यहाँ पर मिलेंगे। उसके बाद बैठक की बात करते हैं तो पूर्णांक होगा आपका दस का, पूर्णांक आपका क्या है दस का है। उसमें देखिए फिफ्टी आपका दो मिनट में करते हैं तो आपको चार यहाँ पे मिलेंगे। और यदि आप इसमें सौ कर देते हैं दो मिनट में तो आपको यहाँ पे दस मिलने वाले हैं। उसके बाद दंड की बात करें तो दंड में आपका क्या रहेगा, पूर्णांक दस का रहेगा और इसमें चार मिनट में पच्चीस करते हैं तो चार अंक मिलेंगे, पचहत्तर करते हैं चार मिनट में तो आपको दस में से दस मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, दौड़ और चाल जो है इसमें तीन किलोमीटर की होती है, पूर्णांक आपका बीस का होता है और यदि आप इसमें बीस मिनट में दस, बीस मिनट में करते हैं तो आपको दस अंक मिलते हैं और यदि दस मिनट में करते हैं तो आपको यहाँ पे बीस अंक मिलते हैं। तो इस तरह से आपका सौ अंक का ये क्या हो जाता है, इवेंट्स पूरे हो जाते हैं। तो ये आपकी एक्टिविटी रहने वाली है। इसके लिए आपको मिनिमम जो मार्क्स लाने होते हैं पचास लाना होता है और इसमें आपकी इस तरह से एक्टिविटी रहने वाली है। यदि फीमेल की बात करें तो फीमेल के लिए क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, यदि हम बात करें सामान्य और ओबीसी कैटेगरी और अनुसूचित जाति के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, पर्वतीय हेतु एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, वजन कम है तो वजन आप जरूर बढ़ाएं, फोर्टी फाइव के जी आपका मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है, फोर्टी फाइव के जी से ऊपर होगा तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो यदि हम बात करते हैं इवेंट्स क्या क्या करना होगा महिलाओं को, तो क्रिकेट बॉल थ्रो यहाँ पे एक्टिविटी रहेगी जो कि ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा, जिसमें यदि आप बत्तीस मीटर फेंक देते हैं तो आपको ट्वेंटी में से ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं। उसके बाद लंबी कूद की बात करूँ तो ट्वेंटी अंक का रहेगा, जिसमें आप तेरह फीट यदि फेंक देते हैं या कूद देते हैं, कूद लेते हैं तो आपको ट्वेंटी में से ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं। दौड़ की बात करें तो दौड़ आपका रहती है पचास मीटर की, इसके लिए आपको ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं जब आप ग्यारह सेकंड में क्रॉस कर जाते हैं पचास मीटर को। शटल रेस आपका यहाँ पर रखा गया है। शटल रेस में आपका देखिए क्या एक्टिविटी रखी गई है, यदि आप उनतीस सेकंड में करते हैं तो आपको टेन मिलते हैं और यदि आप छब्बीस में कर देते हैं सेकंड में तो आपको ट्वेंटी मार्क्स दिया जाता है। स्कीपिंग की बात करें तो ट्वेंटी मार्क्स का है, यदि आप अस्सी बार एक मिनट में करते हैं तो आपको ट्वेंटी में से ट्वेंटी मार्क्स दिए जाते हैं। क्वालिफाइंग आपका पचपन बार एक मिनट में रहेगा। उपरोक्त प्रत्येक प्रतिस्पर्धा में महिला अभ्यर्थियों को न्यूनतम मानक पूर्ण करना आवश्यक है, यानी कि इसमें आपको आपका पूर्णांक जो है हंड्रेड का है तो आपको पचास मार्क्स लाना कंपलसरी है, पचास मार्क्स नहीं आएगा तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आपकी एक्टिविटी रहने वाली है। तो ईच कैंडिडेट्स इस, इस एक्टिविटी को देखते हुए अभी से तैयारी कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट जो मैंने बताया उन डॉक्यूमेंट को अभी से प्रिपेयर कर लें, जो कि आपके आने वाले भर्ती में आपको बहुत ज़्यादा सहायक करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जैसे ही लेटेस्ट अपडेट आती है भर्ती के संबंध में आपको जानकारी दे दूंगा।